दुरलब वस्तों की प्राप्ति के लिए देवताओं और असुरों ने अम्रित मंथन किया मंथन के समय एक एक दुरलब वस्तोंे प्रकट होने लगी साथ ही प्रकट हुआ विश जिसको भगवान शिव ने क्रहन किया और नील कंट कहलाए और ततपश्चात प्रकट हुए रत्न कैसे ये रत्न आपका जीवन सुखद बनाते हैं कैसे ये रत्न आपका भग्य बदलते हैं कैसे ये रत्न आपको स्वस्त बनाए रखते हैं कैसे ये रत्न आपकी हर मनोकामना पूरी करते हैं रतनों की इस असीम उर्जा की दुनिया में आपका स्वागत है पंडित प्रकाश जोशी जी के साथ नमस्कार दुशी को बैरी तुमर स्वागत है आपका हमारे खास कारी करम रतनों जामे और इस वक्त मेरे साथ मौझूद है विश्वी विख्यात जोतिश महर्शी पंडित प्रकाश जोशी जी बहुत स्वागत है आपका हमारे कारी करमे गुरू जी जैमात अदी बेटा ओम शर्व मंगल मांगल ले शिवे शर्वार्त शाधिके शड़ने त्रंब के गोरी नारायनी नमस्तु दे जैमात अदी बक्तो तो दुश्य को हमेशे की तरह आज भी हम अपनी आपकी समस्याओं के जो है समधान के साथ हाजिर है अपने इस कारी करम में और आज भी हम आपके जीविन की समस्याओं को दूर करेंगे और उनका णिरा क्रेंड आपको देंगी दर्शक लगाता जूने शुरू हो जाते है कारी करम की शुरात होते ही तो देख ले दे देर्शक में साथ कौन जीडियों है हलो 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 जी स्वागत आपका कारेक्रों में नाम बताई है हाँ हलो मेरा नाम नमिटा है मुझे अपने बेटे के वारे में पूछना है जी डेटो पड़ता है 18 सप्टेमबर 2002 साथ बस की जवालिज में देली मौनिंगा जी हाँ तुसके बारे में पूछना है पंदीजी ओन अब है तो उसका रिजल्स कैसा रहेगा और वो थोड़ा भी पड़ाई में थोड़ा अच्छा नहीं कर पा रहा है पड़ाई में प्लीज प्लीज डेटो परत का बता ही आपने देटो बर्द दिता है 11,1,2, 1,6,1, 2,6 मार्निग जणमस्थान दिल्ली है जी वह बैंक में है तंथ मैं है किस में है तैंथ में अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है देखें की कुंड़ली के अनुसार ना बच्चे की राहू की जब महादशा चलती है या युवा वस्ता में राहू की मादर्शा होती है जिन जातुकों की यह जिन बच्चों की तो वो गलत संगत से बहुत ज़्यदा प्रभावित होते हैं ऑट ऐसे में हमें क्या करना चाहिए इसको प्रखर करना और बुद्र करण करता बुद्र अध्यां घर्खिक घर्खर test तो सरस्वती मंत्र का आवाहन अति लावकर हुता है सरस्वती मंत्र हुता है ओम हरीम ओम हरीम एम हरीम सरस्वते नमा दुबारा बोले तो हम ओम हरीम एम हरीम सरस्वते नमा यह मंत्र का जाब बालक से करवाओ चाया वह 21 बार करें 31 बार करें वैसे तो एक माला करनी होती है ए लेकमाला कली ले तो अतियुत्त्यम है और दूसरी से DAVID बात कि आजकल बच्ये पे माबाप का control क्यूझन ही आज DOU्सक्तर ॉन्हें सथे फारो माबाप का control क्यों रहा है आज का वाश्वा पे अ क्षें ईस प्रसवान parlanti पार entwickelt संतुष्ट क्यों नहीं है घर में इर्षवद्वेश क्यों है समाज के अंदर कभी आपने ध्यान दिया क्यों हो रहा है कारण क्या है कि हम पहले जो है हनमान 40 का पाठ करते थे याद है आपको आप छोटी हुँगी आप हनमान 40 का पाठ करती थी वो वह जो समाज था बड़ा संतोज जनक था वो जो समाज था बड़ा मुगों के धर में देखता हूं कि हुगता है और हन्मान चौली अप नहीं करने के representingch Kalina का बच्चों एसनक वह पार की नहीं नहीं बनती है पति-पतटी की नहीं बनती बहुत रहे विकार जो तो इसी वज़े से कहते हैं ना भूत प्रेत पिसाच निकट नहीं आवे महावीर जवनाम सुनावे भूत प्रेत पिसाच क्या होता है यह क्लेश आश्मिता राग द्वेश एहंकार लोब यही तो है बिल्कुर आपने सही कही कि पहले की जमाने में सब को मुझ जवानी जो है यहां पर हनुमान चालिश ना याद होती थी और आस तो शैद कोई बीन देखे प्ड़ भी पाए जिनको यहां पर हनुमान चालिश से याद हो यह बात तो आपने विल्कुल सही कि गुरू जी और इसी के साथ दर्शी को अगर आपको भी किसते देगा माग दर्शीन गुर कि जब भी आप कारिक्रम में जुड़े तो अपने टीवी का वॉल्यूम म्यूट करके हमसे बात करें क्योंकि कारिक्रम में आपकी आवाज हमें ठीक से नहीं आप आती है और हम भी आपको यहां पर बोलते रहते हैं आपको हमारी आवाज नहीं पहुंचती है तो उससे में रहें देखते हैं अगले दर्शे कौन जुड़ गए हैं हालो नमस्ते जी नमस्ते स्वागत आपका कारिक्रम में नाम बताएगा अपना संजे श्रीवास्तव नाम है संजे जी अपने डेटों बद बताईए मेरी 21 जन्मरी जी उननिस्सो सेवंटी सेटर जी समय है मेरा दुपहर के तीन बज़ के दस मेंट और दिली का वरत जन्मरी जी क्या जानना चाहते हैं आप अपने बारे में गुरुजी मैं आपसे पहले से जुड़ा हूँ और मैंने अपने वेफार के लिए आप कुछ उपाय कूची से अपसे तरीब 6 मेंट दिले अच्छ जी बताए तो यह तो मैं आपका बहुत बहुत दन्यवाद देना चाहता हूं और गुरुजी मेरा आपसे एक सवाल और है पहले तो मेरा एक सवाल आपसे हैं देखिए बहुत लोगों को मिलता है और यह नहीं बड़ी बात नहीं है जो माता रानी की भक्ती श्रद्ध भक्ती करेगा यह श्रद्ध दाव से करेगा तो उसको रिजल्ट मिले गा है मिले गए इसमें मेरे को कोई संचे वाली बात है नहीं दूसरी चीजी है कि आप माता रानी आप से चाहती है कि आप परियावरण की भी रक्षा करें आप सोला पेड जरू मिला है जिन भी लोगों को मेरा सवाज ये था कि गुरुजी है अधिया आपकी कुंडली के अंदर वैसे तो आपने बहुत अच्छा प्रशन किया और समाज में कहते ना कि पुता पुत्री को पता नहीं क्यों गलत माना जाता है या पुत्री से कस्ट आता है हलाकि बेटी है तो कल है याद रखिएगा यदि बेटी है तो कल है लक्षमी भी उसे का गया है सरस्वती भी उसे का गया है और उसी से अधिस्तात्री भी उसी को कहा गया है सारे जो देवी देपता है चाहे हमारे शिव बाबा हो सारी देवी देपता उसके नतमस्तक है तो द तो ऐसा 這是 हमारा और कहीं न कहीं न कहीं न कुपर था कुछ समाज़ बीच में लग गया लेकिन वेदों में कभी उसरी का निराधर जो हमारे पुरान कहीं भी इस्थी का निराधर नहीं है पता नहीं समाज में कहां से आ गया कहां से पुत्री ना होने की बात हो गई सभी राजाओं की पुत्रियां थी बल्गी राजाओं की तो एक एक पुत्री थी तो पुत्रिया तो थी और लोग राजा पाकिशाली मानते थे सीता भी थी तो ऐसा तो कहीं भी हमारे शात्र में ल नहीं है यह समाज ने अपने फायदे के लिए कर रखा है और नाम देती है धर्मिकता का कोई इसलिए मैंने का इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ देखिए आप इस प्रीचुल बनेंगे तो ज्यादा फायदा है हर धर्म में कुछ न कुछ अच्छी बाते होती है ऐसा नहीं कि हमारे धरम में अच्छी बाते होती है उनको अपनाना चाहिए कि स्पेच्छल तो मैं मैं इसको मानता हूं कि धार्मिकता को छोड़िये और तो बिल्कुल यहां पर आपको बताए है वो आपको करने हैं साथ ही गुरुजी नहीं पर बहुत अच्छी बात बताई है कि आप यहां पर जो कट्रवादिता है उसे यहां पर कम करें और अपने धिमाग में धर्मिक्ता जो है वो उसको अपनाए पर आपने कहा है आप लेकिन गुरुजी यहां पर एक बात और है कि कुछ लोगों को तो यह लगता है कि इस पिश्यूलिजम मतलब भी यह कि किसी धर्म विशेश से जुड़ना उनको यह चीज नहीं ध्यान कि इस पिश्यूलिजम हर जाती और धर्म से ऊपर आता है पूझा करते हैं इंतने बड़े तो स्पिश्यलिजम है नहीं कि हम इतनी बड़े कर पाएं और क्योंकि मनुश्य का मन भी रहता है इसलिए मूर्ति मुर्ति को देखके उसको एस तो अने फ्यति हो कि प्रकट इश्वर हमारे सामने इसको इस तरह समझाइए कि आप कहीं पर जा रहे हैं तो आपको एक एड्रस चाहिए आपको यह एड्रस है तभी तो पहुंच पाएंगे आप हाँ जब आप चार-पांच बात चले जाएंगे तब आपको इस एड्रस की जरूत नहीं है शुरुवात मूर्ति पूजा से ही होती है ठीक है जब आप अपने आपको शक्षम कर लेंगे कि हर जगा पे हिश्वर तो हर जगा पे हैं लेकिन थियोरी कब सच होगी जब आपके इंदर से कॉस्मिक अनर्जी ब्रमानी और जे निकलने लगेगी जब आप मंत्र में पूजा में और ध्यान में इतने रम जाएंगे उसके बाद आप निराकार की पूजा कर सकते हैं लेकिन एकदम से नहीं होगा उसमें सालों साल भी लग जाते हैं बिल्कुल यह बात तो अपरी गुरुजी और इसके साथ ही दर्शिकों यहाँ पर जब भी आपको यहाँ पर इस्पिरिशलिस्म को आप अपनाएंगे तो इससे क्या होगा कि आप खुद बाखुद जो है इस धार्मिक कट्रता से दूर हो जाएंगे और साथ ही इससे आपका जीवन जो है खुश के साथ गुरुजी हमें इमेल भी जोता है आते हैं कारिक्र में इमेल देख लेते हैं कि कौन कौन से हमेरे पास यहाँ पर आये हुए हैं नाम है इनका अभीनव डेट बर्थ है इनका 2-8-19-76 और जन्म समय है इनका सारे 10 बजे रात को जन्म स्थान है इनका दिली और यह प चांसे है इनके अपनी कंपनी की तरफ से तो प्रमोशन हो जाएगा तो यह जा पाएंगे और इनका बहुत इक्षा भी है इनकी जाने की लेकिन हो नहीं पा रहा है तेकि ऐसा है कि आपके विदेश जाने के योग पूरे बन रहे हैं आप पन्ना रतन पहन लीजेगा बस मे यहां पर यह उपाए आप कीजिएगा अभिनव जी उसके बाद क्या होका चल रही है आपका प्रमोशन भी यहां पर हो जाएगा अगले ही में ले ले लेते हैं गुरुजी इनका नाम है गौरव और डेटो बर्थ है इनकी 17 सब्टेंबर 1983 और डेटो बर्थ है इनका लॉस चल रहा है अचानक ही इनको काफी जुटका यहां पर लगा है तब तक ठीक था लेकिन जो लॉस इनको यहां पर हुआ है इसकी वज़े से काफी जो है बहुत पीछी आगे इनका बिजनस देखिए भहुत बार क्या होता है गौरव जी हमारे अपर सणी की साड़े सात दिये उनको कि भी जो कर सकता है कर ले में चीज यह है कि आपके पर साड़े साती लगी आप इससे बचाव के लिए आपको क्या है या तो आप अपने धरम पर पक्ते रहे हैं या जो आप काम कर रहे हैं माता-पिता की सेवा कर रहे हैं या कोई ना कोई खास्यत होनी चीए ने ने के लिए लिए को जरूरारी नहीं जुद की इस माता-पित नोनों की दिर्ड़ बाक्ति की हो तो अपको घ्रह बखश देगा या इसकले डार अधारन कर लिगा संसान से भी आप और नंबर हमारी यही है जो TV स्कीनी पर फ्लाश हो रहे हैं निके जरीए आप संस्तान से जुड़ सकते हैं, गुरुची से भी जुड़ सकते हैं, पस से आपटेमेंट आप ले सकते हैं, दूसे थीन महीने पहले आपको आपटेमेंट लेना होगा, गुरु जी वोट्सेप भी हम यहां पर ले लेते हैं अमित इनका नाम है और 14 जुनवरी 1982 इनका डेटो बर्थ है और जन्म समय है इनका शाम 7 बजे और जन्मिस्थान है इनका एहमदाबाद जी अपनी शादी के बारे में यह जानना चाहते हैं शादी इनका अभी तक नहीं ह हुई है मैं यह मैं यह कहता हूँ कि आपकी कुड्ली में मंगल दोस बenne रहा है और मंगली दोस्की पूझा आ अप करा लें किसी अच्छे प्रकांट विदवान से मंगल की पूझा तोकर गले मैं दा धारन करें ताकि कि आपका मांगली दोश पूर्ण तरीक से चले जाएं दोनों हातों से करें एक तरह पूजा भी करा लेक्तरफ कवज भी पहले तो यह जो वन परसेंट भी मंगली दोश रहता है ना वह घातक होता है वह अभी नहीं लगेगा अभी बलड गराम है आपका लेकिन जब जैसी हम सब चीजों को मानता है लेकिन उसका एक समय होता है सवाल तो मेरे जहन में आप से था पूशने के लिए लेकिन क्यूंकि हमारी प्रायोरीटी हमारी प्रास्मिक्ता दर्शक है तो हम पहले होने लेंगे हलो जी स्वागत अपकर कारिक्टरम में नाम बताईएगा अपना जी और जन्म समय है इन बचल लगब बीस से पचीज मिनत के दरीब का है एक जैक्ट तो याद नहीं है पीस या पचीज रहा होगा कब दुपहर की राद सुपहर की दुपहर की दुपहर की जन्म इस्थान बिल्ली का है मेरा जन्म है बताईए सवाल की चैपना आपकी कुं दूसरी शादी की हुई है मैंने पापकी आपकी आपकी यही एकुरेट आरी है इस अच्छा गुद्धी एक थी लोर मुझे थोड़ा सा आपको बताना था मैं शंप चाहूंगा वैसे तो आपका काफी टैम से प्रोग्राम देखता आओं फोलो कर रहा हूं जो गुरुजी आप भी कुर्ता पहने हुए है आज बड़ा अच्छा लग रहा है और मैं मार्केट में भी कई वाद ढूंटता हूं बद मुझे मिला नहीं है सकूंथा जैम आता जी कोई बात नहीं दूंते रही है जी और बताए जी और बताए है बज गुरुजी बाची सब कुछ ची कि आप बदाए थोड़ा कुछ और क्या है मेरी कुंडली में जिसका मुझे मुझे उपाय करना है या ठीक है सब कुछ कुंडली के आनुसार तो मैंने आपको बताई दिया आपकी कुंडलिगे तीन बच के दस मिन्त वाली वही थी है थीया दिस समस्यादुर में नहीं है कि वादी सब्सक्रा वाकने कॉ मातराओनी कि देखो आपका काम अच्छा है इश्वर की मातारणी की अश्रुवाद की जुरूत है और अभी के आना आपकी मंगल की माधशा चल रही है मंगल में बहुत बार और ऑप्रेशन की योग बनते हैं तो उस पर ध्यान रखिएगा एक बार अपना महामिर्टिंजे जाप करा लीजिएगा अगर आपको ऐसी संभावना लगती है कि भाई पंडे जी सही बता रहे हैं यहीं करा सकता हूं या आपके उदर सरस्तान यहीं करा सकता हूं मैटर यह नहीं करता है कि आपकी किस पर शरद्ध है कहां से आपकी ब्रहमानिय उर्जा जनरेट होगी वहां कराईए कोई वह बढ़े-बड़े एक्टर को देख लेते हैं बढ़े-बढ़े उनको देखे भी हमें एनर्जी जनरेट नहीं होता है इंटा यह बात है आपकी आपकी अपरिशानी होगी तो आपको उससे निजात यहां पर मिर जाएगी साथी दर्षी को absorb नमबर में लगाताँ TV स्क्रेंपर चल रहे हैं इन पर आप काल कीजिए इनके जरिये आपकर में जूड़ सकते हैं कारिक्रम में अगर आप नहीं जूड़ पाते हैं कारिक्रम के बाद भीया पैनी नमर पर संपक्री कीजिए तो आप संस्थार में बात कर सकते हैं अचारे जी से बात कर सकते हैं गुरुजी से भी जुट सकते हैं अगले दर्शिक लेते हैं गुरुजी को, सब्सक्राटों है, हलो आपे अपनो नाम बता हैं को अपनो कि अपने वारी में चाहिए हैं गर्मो कृपा कर सकते हैं जी में अंपने बारे में जाना चाहते हैं यह बडी शिच्टर के बारे में, टेटो बहुद है मुझा नाम है हर्षा सोनी, देटोई बरता है बीजद़, बानने, जन्व समय और जन्म स्तान, जन्म समय है 11 पीम, क्या जन्ना चाहते हैं आप इनके बारे में, ये जन्ना चाहते हैं रतरंगड, चुरू, क्या जन्ना चाहते हैं, रतरंगड, वित्ती एंगेजमेंट और शा दिक्त है और इसा है कि शुक्र कभी भी राहू के साथ में बैड़ता है ना तो एक लज्ब ढूसक अपनी बहन को पहना दें चाकि यह कोई घटना कोई घटित ना हो लज जी दोस नाशक कवच अब सिस्टर को पहना दे हैं अच्छा हानी है कि पुरुजी हमेशे आप इतनी अच्छी बाते हमें बताते हैं हमारे दोश्कों को इतनी अच्छी जानकारी देते हैं उसके लिए बहुत-बहुत शुक्रिया जैम आता दी आपको भी और जैम आता आती बातो